हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अल्ट्रा स्टडी पॉइंट में। दोस्तों, rajasthan_university pg_admission 2020-21 की जो थर्ड मेरिट लिस्ट है वो आज अनाउंस हो चुकी है। ठीक है, उसको चेक करने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा uniraj dot A C dot in की वेबसाइट पे। तो होम पेज पे देखिए, आपको यहाँ पे लिखा होगा pg_admission 2020, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए anti ragging form, group insurance, ये सभी खुल जाएंगे। आपको इनको डाउनलोड करना है और इनको भर के अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाने हैं। फिर नीचे जो लिखा है देखो, link for PG fees online payment, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपको फीस पेमेंट इस लिंक से करनी होगी ऑनलाइन जाके। अब देखिए नीचे लिखा है merit list for pg admission 2020, इस पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे अब थर्ड लिस्ट का जो ऑप्शन है वो भी शो कर रहा है। ठीक है, फर्स्ट और सेकंड लिस्ट आ चुकी थी काफ़ी पहले, अब थर्ड लिस्ट भी आ चुकी है। थर्ड लिस्ट पे क्लिक करेंगे तो ये जो मेन सब्जेक्ट है इनकी लिस्ट दिखा रहा है यहाँ पे। तो अभी टोटल 41 सब्जेक्ट्स की लिस्ट दिखा रहा है। आप अपने सब्जेक्ट की लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपकी लिस्ट खुल जाएगी। ठीक है, उसमें देखिए कौन सी मेरिट गई है, कितनी मेरिट गई है, और उसके ऊपर जो इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं उनको ध्यान से पढ़ें। जैसे कि देखिए मैंने डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स की लिस्ट खोली है, उसमें लिखा होगा कि the following candidates are eligible for provisional admission to MSc physics first semester. ठीक है, नीचे आपकी लिस्ट दे रखी होगी, आपके नाम है और सामने जो स्कोर है वो दे रखा है, तो आप एलिजिबल है। और आपको जो काउंसलिंग सेशन है वो है फरवरी 1 से लेके 3 तक, और टाइम क्या है 11 से लेके 2 बजे तक आपको डिपार्टमेंट में जाना है और अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाने हैं। तो डॉक्यूमेंट्स में कौन कौन से, original are required for final admission, ठीक है, मार्कशीट्स, डीओबी सर्टिफिकेट, ठीक है, caste certificate for reserved categories, for OBC candidate the certificate should not be more than 6 months old, ठीक है, ओबीसी का 6 महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। वेटेज सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, आपने लगाया तो टीसी, सीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए उसका सर्टिफिकेट लगेगा और वह 2020-21 का बना होना चाहिए। ठीक है, domicile certificate and anti ragging affidavit, ठीक है, और after document verification student have to deposit the fees in online mode, ठीक है, जो कि वेबसाइट पे आपको जाके वहाँ पे जो लिंक दे रखी है ना उस पर आपको पेमेंट करनी होगी। ठीक है, इसमें देखिए शेड्यूल भी दे रखा है, जैसे कि सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग दे रखा है। अगर आपको अपने फिक्स टाइम पे जाना है तो 11 से 12 देखिए जनरल कैटेगरी पे 1 से लेके 3 सीरियल नंबर को, और एससी कैटेगरी 1 से लेके 3 सीरियल नंबर को जाना होगा। फिर 12 से लेके 1 तक ओबीसी को, और 1 से लेके 2 तक एसटी कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस को जाना होगा। ठीक है, the schedule will be followed on all document verification dates. ठीक है, और ये कुछ सावधानियाँ वो रखनी होगी। Entry of candidates in the department will be prohibited without proper mask, ठीक है, प्रॉपर मास्क लगा के जाएं। Maintain a distance of at least 2 metres along candidates, ठीक है, तो ये सावधानी आपको रखनी है। और हॉस्टल के रिगार्डिंग rajasthan_university ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, उसमें अब जो स्टूडेंट हॉस्टल में रह रहे हैं या फिर जो न्यू एडमिशन है उनकी फ़ीस जो है वो अब 50% कर दी गई है। ठीक है, उनकी फ़ीस आधी लगेगी और एस एफ एस सीट के लिए 5% सीट रिजर्व की गई है। तो ये नोटिस है, ठीक है, मैं इसको पोस्ट में भी लगा दूंगा, आप वहां से भी चेक कर लेना। कि समिति द्वारा वर्तमान में छात्रावासों के लिए निर्धारित फीस के बारे में कोरोना महामारी के कारण उत्पन्न परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए निर्णय लिया गया कि विश्वविद्यालय में छात्र छात्राओं से ली जाने वाली विभिन्न पदों की फीस सत्र उन्नीस बीस को सत्र दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए लागू में से पचास प्रतिशत राशि वसूल की जाए। ठीक है, साथ ही सेमेस्टर प्रणाली के अंतर्गत जिन छात्रों ने हाल ही में प्रवेश लिया है उनसे छः माह एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस से इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस की फीस वसूल की जाए। ठीक है, जो पुराने स्टूडेंट रह रहे हैं उनकी फीस आधी लगेगी और जो नए हॉस्टल के लिए एडमिशन है वो एक फरवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, जो ऑफिशियल वेबसाइट है rajasthan_university की उसमें उसका ऑप्शन आ जाएगा कि आप कैसे अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार आप वहाँ पे हॉस्टल का अप्लाई कर देंगे। और अगर आपको इसके अलावा जानकारी कुछ चाहिए तो आप डिपार्टमेंट में जाके पूछ सकते हैं जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने जाओगे। और भी अगर कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। ठीक है।